इसराइल गाजा बॉर्डर पे बेरी गांव अगर हमास का ग्राउंड जीरो था तो रेम सबसे बड़ा भयावह हमला था। यहाँ 300 से अधिक लोगों की मौत हुई थी, लेकिन इस वक्त हम वहीं मौजूद हैं। News18 India की टीम हर उस लोकेशन पे पहुंच रही है जो भयावह रात, भयावह सुबह की जो दास्तां थी वो आपको बता रहा है News18 India. यहाँ रेम में इस वक्त हम लोग हैं और एक बार आपको कैमरे के जरिए पूरा ये बड़ा मैदान नुमा जो जगह है वो आपको दिखाते हैं। देखिएगा, घिरा हुआ है। यहाँ नोवा पार्टी का आयोजन था, नोवा म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन यहीं था। लोग डांस कर रहे थे, झूम रहे थे, नाच रहे थे और सुकोत जो फेस्टिवल होता है ज्यूज का, उसकी खुशी मना रहे थे। शनिवार का दिन छुट्टी का दिन था और रात भर लोगों ने पार्टी की थी, लेकिन शनिवार को सुबह यहाँ सैकड़ों की संख्या में बड़ी-बड़ी गाड़ियों के साथ, मोटरसाइकिल के साथ आतंकी पहुंचते हैं और किस तरह का नर्क यहाँ मचाते हैं वो यहाँ आपको दिख रहा होगा। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं हमारे कैमरे पर, जो आपको दिखा रही हैं कि रेम पार्टी का जिसका जिक्र बार-बार आ रहा है, वहाँ क्या कुछ हुआ था। तस्वीरें दास्तां बताने को काफ़ी है। सात अक्टूबर की कि किस तरह से हथियारबंद आतंकियों ने, जिनकी गाड़ियों में ग्रेनेड, बारूद, गोलीबारी, मशीन गन भरे हुए थे, सैकड़ों की संख्या में यहाँ आते हैं। वनों के बीच में हर साल यहाँ Nova party, Nova music festival होता है। हमने यहाँ के एक पीड़ित से भी बात की थी, उन्होंने बताया था कि कैसे इन वनों से निकल के वो बचते बचते भागे थे, कितना मुश्किल रहा होगा उनके लिए। ये इलाका देख के पता चलता है जहां हम आर्मी के एस्कॉर्ट में News18 India की टीम पहुंची है। देखिए, उस दिन पार्टी में हर तरह की चीज़ें थी। ये साजो सामान है वो बिखरा पड़ा है, हर स्टॉल है वो बिखरा पड़ा है। यहाँ से अंदर चलते हैं, अंदर चलते हैं। यहाँ उस दिन सुबह में रात भर पार्टी चल रही थी, लेकिन अचानक एक के बाद एक मिसाइल से हमला होता है। हर तरफ उधर देखिए बिखरा पड़ा है, लोगों को बांधा गया, जलाया गया, मारा गया। वो जो बाथरूम आपको दिख रहा है सामने में, वहां घुस घुस कर लोग छुपने गए, वहां मारा गया, लोगों का पीछा तक किया गया, छोड़ा नहीं कि छोड़ा नहीं गया। कितना बड़ा मैदान नुमा ये इलाका है, पेड़ों के बीच में है, यूकलिप्टस के पेड़ हैं यहाँ, यूकलिप्टस के पेड़ हैं और इन वनों के बीच में किस तरह से लोगों को एक के बाद एक मारा गया। तीन सौ से ज्यादा लोगों की मौत हुई थी। करम तस्वीरें दिखा, देखिए पानी की बोतलें किस तरह से बिखरी पड़ी हैं यहाँ। लोग जश्न में थे, छुट्टी का दिन था, किसी को उम्मीद नहीं थी कि इस तरह का हैवोक क्रिएट होगा, नरसंहार मचाने हमास के आतंकी यहाँ पहुंचेंगे। ये सोने की जगह थी उस दिन पार्टी के लिए, लेकिन यहाँ से लोग निकल कर भागे, लोगों को पकड़ पकड़ के बांधा गया, मारा गया। यहाँ की तस्वीरें आपको बयां करें, रेम में हैं इस वक्त हम लोग, जहाँ सबसे ज़्यादा लोग मरे इजराइल के, विदेशी नागरिकों की भी मौत हुई, घुस घुस कर मारा गया। डोर जो कि एक विक्टिम थे, उनसे हमारी बातचीत हुई थी, उन्होंने कहा कि कैसे वो यहाँ से गाड़ी से निकले थे। मिलिट्री का पहरा है यहाँ, आर्मी का पहरा है।